आज शाजापुर के कलेक्टर को सीएम मोहन यादव ने उनके पद से हटा दिया। अब वो शाजापुर के उप सचिव होंगे और शाजापुर की नई कलेक्टर होंगी रिजू बाफना। लेकिन आप जानते हैं कि शाजापुर के कलेक्टर Kishor Kanyal वही हैं जो पहले भी अपनी बिटिया की शादी को लेकर चर्चा में रहे हैं। दरअसल शाजापुर कलेक्टर Kishor Kanyal जब ग्वालियर में नगर निगम के कमिश्नर थे, तब उनकी बेटी की शादी हुई थी। बेटी की शादी में उन्होंने सादगी की मिसाल पेश की थी। इस शादी में उन्होंने बेसहारा लोगों को होटल में बुलाकर खाना खिलाया था। Kishor Kanyal ने खुद ही वहां आए और लोगों को खाना परोसा था। इसके बाद गिफ्ट के साथ लोगों को विदा किया था। इसकी चर्चा पूरे देश में हुई थी। आईएएस अफसर Kishor Kanyal राज्य सेवा के अधिकारी रहे हैं। 2013 में प्रमोशन पाकर वो आईएएस अधिकारी बने हैं। दिल्ली के किरोड़ीमल कॉलेज से उन्होंने मास्टर किया है। इसके साथ ही एलएलबी भी किया है। शाजापुर के कलेक्टर बनने से पहले वो ग्वालियर नगर निगम के कमिश्नर रहे हैं। इसके साथ ही वो अन्य विभागों में भी कार्यरत रहे हैं। शाजापुर कलेक्टर हमेशा विवादों से दूर रहे हैं। ये पहली बार है जब वे विवाद की वजह से चर्चा में आए। आमतौर पर शांत रहने वाले कलेक्टर ड्राइवर्स की मीटिंग में एक ड्राइवर से उलझ पड़े। इसके बाद इनका वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो गया। ड्राइवर्स हड़ताल की वजह से लोग इन्हें सोशल मीडिया पर ट्रोल कर रहे हैं। साथ ही व्यवहार को लेकर भी सवाल उठा रहे हैं। मामले ने तूल पकड़ा और इसके बाद कलेक्टर Kishor Kanyal के तेवर नरम पड़ गए। उन्होंने कहा कि उसे शांत करने के लिए थोड़े तल्ख लहजे में बात कही थी, लेकिन मेरा उद्देश्य किसी को भी ठेस पहुंचाने का नहीं था। वो व्यक्ति बार बार बैठक में खड़े होकर चर्चा में व्यवधान उत्पन्न कर रहा था। कलेक्टर ने कहा कि मुझे किसी को भी ठेस नहीं पहुंचानी थी। आईएएस अफसर Kishor Kanyal शाजापुर के इकतालीसवें कलेक्टर हैं। अप्रैल 2023 में उन्होंने शाजापुर कलेक्टर के रूप में काम संभाला था। उसके बाद से शाजापुर जिले में कार्यरत थे। इस वीडियो के बाद उनकी छवि को डेंट पहुंचा है और उनके खिलाफ ये सख्त एक्शन लिया गया है।